टेस्ट क्रिकेट को टी ट्वेंटी क्रिकेट बनाते हुए अभी तक आपने ट्रेविस हेड को देखा होगा, जिस तरीके से वो ताबड़तोड़ शॉट्स लगाते हैं, जिस तरीके से वो कमाल की स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी करते हैं। लेकिन अब एक और ट्रेविस हेड आ गया है, ये इंडिया का ट्रेविस हेड है, नाम है Nitish Kumar Reddy. Nitish Kumar Reddy का जलवा आपने आईपीएल 2024 में जरूर देखा होगा, स्टार इन मेकिंग है। Nitish Kumar Reddy को गौतम गंभीर बहुत ज्यादा बैक कर रहे हैं और वो बैकिंग काम आई, क्योंकि पिंक बॉल टेस्ट मुकाबले से पहले practice match के दौरान प्रधानमंत्री 11 के अगेंस्ट Nitish Kumar Reddy ने 32 गेंदों में 42 रन ठोक डाले, जिसमें पाँच चौके और एक छक्का शामिल था। लगभग 130 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने अपनी इस बढ़िया पारी को अंजाम दिया है। और सबसे बड़ी बात, सबसे अच्छी बात, सबसे खास बात उनकी बल्लेबाजी में ये थी कि स्पिनर्स के अगेंस्ट जो वो शॉट्स लगा रहे थे, जो वो चार्ज ले रहे थे स्पिनर्स के अगेंस्ट, वो बेहतरीन था। हमारी टीम इंडिया, आप सभी लोग जानते हैं कि स्पिनर्स के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करती हुई नजर आती है। न्यूजीलैंड के खिलाफ अभी हमने देखा था कि जैसे ही स्पिन, स्पिन गेंदबाजी अटैक सामने से हो रहा था तो हमारे जो बड़े-बड़े बल्लेबाज धुरंधर है वो घुटने टेक दे रहे थे, वो हाथ छोड़ दे रहे थे। लेकिन Nitish Kumar Reddy ने स्पिनर्स को बहुत अच्छे से टैकल किया और यही वजह है, यही नतीजा है उनके डोमेस्टिक में अच्छा खेलने की, क्योंकि डोमेस्टिक में वो अच्छा खेलते आ रहे हैं, गेंदबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करते हैं। डोमेस्टिक में उनका जो करियर है वो बेहतरीन है, इसीलिए उनको यहाँ पर वो फल मिल रहा है। यहाँ पर उनकी फिनिशिंग आप देखिए, ऐसा लग रहा है कि बहुत टाइम से, बहुत सालों से वो इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हुए आ रहे हैं। तो Nitish Kumar Reddy ने एक भरोसा दिया है, एक भरोसा जताया है उन्होंने अपनी बल्लेबाजी के थ्रू। अब देखते हैं कि पिंक बॉल टेस्ट मुकाबले में यानी एडिलेड टेस्ट मुकाबले में उनको मौका मिलता है या फिर नहीं, और अगर उनको मौका मिला तो I am sure वो ऐसी बल्लेबाजी करेंगे। और इस बल्लेबाजी को देखकर ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा डर जरूर गया होगा, क्योंकि जब एक युवा खिलाड़ी इस तरीके से प्रदर्शन करके दिखाता है, छोटे से मौकों को भुनाता है, तो डेफिनेटली सामने वाली जो ओपोनेंट टीम है वो दबाव में आ जाती है। कमेंट्स करके बताइए नीतीश की पारी कैसी लगी आपको।